प्रिवेस वीडियो में हमने थर्ड लेशन्स इंस ओरन पढ़ा था तो आज हम उसका एक्सराइज करेंगे चलिए हम एक्सराइज करते हैं हमारा सबसे पहला है हमारा सबसे पहले क्या दिया हुआ है अपने सुनते हैं हम किससे सुनते हैं आप किससे सुनते हो किसमें पाक है कि मैं अपने अंग से और गन से सुनता हो किस और गन से आई से आपको आई से सुनाई देता है नो नोस, इयर्ष, आप किस से सुनते हो, इयर्ष चे, है ना, तो हम किस पर टिक करेंगे, इयर्ष पे, क्योंकि आई से हमें दिखाए रिएता है, और नोस से हम स्मेल करते हैं, और इयर्ष से हम सुनते हैं, ओके, second है आपका, I smell with my, इस्वेलीन कि आए उलिफ ग्या होता है हुरा तो आप किसे सुंगते भू प्रह्ट किसे सुंगते हो नौज खर Możina करते नोज से उत को उंपैंसे फेलेंगे तो ङसे हम क्या करते हैं तो बितना के रिखmaskas करते हैं और पFL hawak वह कैसा है स्विर्च है सॉल्ट है सावर है ठीक है बीटर है कैसा है तो आपको किसे महसूस होता है किसे फिल करते हो आप अपने टंग से तो थर्ड है आपका आई टेस्ट विथ माई आप किसे टेस्ट करते हो ठीक है आप किसे टेस्ट करते हो टंग से या स्कीन से या नोस से हां टंग से तो हम किसमें टिक करेंगे टंग पे टेस्ट मिस्ट क्या होता है चक ना स्वाद लेना ना ठीक है तो टेस्ट किसे करते हो आप अपने टंग से टंग मिस्ट क्या होता है जी आई शी मिस्ट क्या होता है देखना आई मिस्ट क्या होता है मैं तो आप किसे देखते ह आप किसे देखते हो आई से ना हम अपने आखों से देखते हैं ना आई मींज आख इयन मींज पान स्कीन मींज प्वचा बी है आपका put tick for correct statements and cross for the wrong ones आपको क्या करना है और जो wrong है वहाँ पे आपको क्या करना है क्रॉस करना है तो सबसे पहले आपका है our ears help us to hear इसमें देखिए इस statement क्या का our means हमारे ear means can help means सहयता से us means हमारे hear means सुनना ना तो हम हमारे कानों से सुनते हैं हम हमारे कानों की सहयता से सुनते हैं तो आप अपने कानों की help से सुनते हुआ ना आपके ears हैं आप voice कहां जाती है आपकी ears में जाती है तो यह statement क्या हो गया true हो गया इस अहीं कह रहा है कि हम अपने कानों की सहयता से सुनते हैं second है आपका our skin helps us to smell the things हमार our skin our means हमारे skin means क्या होता है तुचा ना इस जिसे हम महसूस करते हैं help means सहयता us means हमारे smell means क्या होता है सुनता और thing means क्या होता है सामान ठीक है तो हम अपने skin की help से सुनते हैं हम अपने skin की help से सुनते हैं किसकी help से सुनते हो आप प्लावर को कैसे smell करते हूं nose से ठीक है तो यह statement क्या है wrong है क्योंकि हम किसी सामान को किसे smell करते है nose से और इसमें क्या कर दिया है skin तो यह है statement हमारा क्या हो गया from तो हम इसको क्या कर देंगे cross कर देंगे इसको हम क्या कर देंगे ऐसे cross कर देंगे थर्ड है we listen music with our nose listen we means हम सब listen means सुनना music with our nose हम अपने नाक से music सुनते हैं आपने नाक से सुनते हो कोई भी music होता है sound होता है आप किसे सुनते हो आप किसे सुनते हो अपने ears से है न और इसमें क्या कर दिया है nose आप nose से smell करोगे कि listen करोगे सुनोगे तो nose से smell करते हैं तो यह क्या हो गया यह wrong हो गया 4 है we taste food with our tongue we means हम सब test means चकते हैं food means भोजन our means हमारे और tongue means क्या होता है jeep हम अपने jeep से food भोजन को test करते हैं चकते हैं तो यह क्या होगा आपका statement correct होगा क्योंकि हम अपने jeep से ही चकते हैं न कोई चीज हम में डालते हैं तभी हम बता पाते हैं कि वह कैसा है उसका टेश्ट कैसा है इसकी बाद है आपका स्री है answer the following question आपको इसमें क्या करना है जो questions पूछेंगे हैं आपको उनके answer देने सबसे पहला है name the five sense organ आपको five sense organ name बताने हैं बताया गया था पहले ही आपको हैने तो हमारा first sense organ क्या होगा first sense organ क्या होगा चलिए हम लोग count करते हैं eye, ear, nose, tongue and skin तो सबसे पहले हम लिखेंगे eye हमारा five sense organ है तो पहला हमारा होगा eye e, y, e, s, eyes second होगा आपका ears third होगा आपका nose fourth होगा आपका tongue और five होगा आपका skin okay eye की help से हम देखते हैं ears की help से हम सुनते हैं nose की help से हम smell करते हैं tongue की help से हम test करते हैं skin की help से हम feel करते हैं फिर पूछा है second how many sense organ do we have हमारे कितने sense organ है तो हमारे कितने sense organ है five अभी हमने पढ़ा न one, two, three, four, five five sense organ होते हैं तो हम क्यारी कहेंगे we have five sense organ we have five sense organs okay third है how our ears help us हमारे ears कैसे help करते हैं बताएए आपकी ears कैसे help करते हैं तो हम क्या लिखेंगे ear help us to hear ears help us to hear यह होगा या फिर हम लिसकते हैं ears help us to listen music यह भी हम लिसकते हैं तो इसमें कहा है कि आप ear के help से क्या करते हो तो ear के help से हम सुनते हैं ठीक है उसके बाद है our year से हां दिखना चाहिए था मुझे यहां पर हम लिखते हैं और यहां पर small letter में e जहेगा 4 है आपका which sense organ help us to see इसमें कहा है which sense organ help us to see इसमें से हमारा कौन सा sense organ जो है वो हमें देखने में help करता है तो आप बताएए क्या होगा किसके help से हम देखते हैं तो i होगा क्या होगा i के help से हम क्या करते हैं देखते हैं तो i's help e by e as eyes help us to see यह आपका question answer complete हो गया अब हम करेंगे आगे देखते हैं हमारा क्या है next हमारा है matching आपको क्या करना है match करना है यहां पर आपको work है ठीक है जो हमारे यहां पर sense organ बने हुए है उनका work क्या है उनकी help से हम क्या करते हैं उसके आपको match कराना है तो सबसे पहला आपका है h e a r hear means सुनना तो किसकी help से हम सुनते है ear की help से तो हम ऐसे match करा देंगे second है आपका smell smell means क्या है सुनना किसकी help से हम सुनते है nose की help से t a s t test means क्या होता है चखना या स्वाद देना तो किसकी help से हम चखते है टंग आपका a s e c means देखना किसकी help से हम देखते है आइ की help से तो हम ऐसे क्या करेंगे, scale के help से हम ऐसे match करा देंगे, उसके बाद ही है आपका, find out the names of 5 sense organs in the given word search circle दें, आपको क्या करना है, आपको इस box में, यह आपका क्या है, puzzle है, आपको इस में इसे क्या करना है, 5 sense organs है, आपको उनको search करना है, और साथ ही उन्हें एक circle में, क्या कर देना है, in कर देना है, जैसे आपका है, e, y, e, i, ना, या फिए, e, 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 s, ice, ice मींस क्या हो जाएगी, आपकी arc, तो ऐसे आपको क्या करना है, circle कर देना है, तो जितना भी बता रहेगे हैं, इसको आप complete कर लीजे, नेक्स्ट वीडियो में, हम लग प्रैक्टिस पेपर सॉल्व करेंगे, तो जितना भी बता रहेगे, उसको आप लोग, question answer को अपने copy में, maintain कर लीजे, और उसका एक pic लेकर, उसका एक image हमारे WhatsApp नमबर पर send कर लिए, thank you,